नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे sahara refund portal पे प्रोसेस कैसे करते हैं, फॉर्म कैसे भरते हैं, उसके बारे में आज का वीडियो रहेगा। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। कुछ समझ में नहीं आवे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। आप सबसे पहले पं, जमाकर्ता पंजीकरण का ऑप्शन जो दिख रहा है वो जमाकर्ता पंजीकरण ओपन कर लें। वहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो उसके अंदर आपका लॉगिन का ऑप्शंस पूछेगा, जिसके अंदर आपके आधार के लास्ट फोर डिजिट और आधार कार्ड से जुड़ा मोबाइल नंबर वो यहाँ पे आपको टाइप करना होगा, जिससे आप लॉगिन करेंगे। यहाँ मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी प्राप्त करें ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आपके यही मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको सबमिट करना। लेकिन यहाँ ऐसा बता रहा है कि आपका पहले से ही पंजीकृत है, तो यदि पहले से ऐसा पंजीकृत आ रहा है तो आप जमाकर्ता लॉगिन पर क्लिक करेंगे। आप जमाकर्ता लॉगिन पर क्लिक करके ही सेम प्रोसेस करनी है। आपके आधार के लास्ट चार डिजिट और आधार कार्ड से जुड़ा मोबाइल नंबर यहाँ आपको टाइप करना है और ओटीपी प्राप्त करनी है। वही रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो ये आपने डाला है, इसी नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आप यहाँ पे दर्ज करेंगे। ओटीपी दर्ज करके ओटीपी सत्यापित करें के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका आगे का पेज ओपन होगा। तो ओटीपी डाल लेते हैं। ओटीपी डाल के सत्यापित करें पर क्लिक करेंगे तो आगे का पेज ओपन होगा, जिसके अंदर आधार कार्ड का जो आधार डेटा का उपयोग करने के लिए जमा करती कर्ता की सहमति है, ये सहमति क्लिक करके ओके कर देना है और फिर अगला जो ऑप्शन दे रखा है उस पर क्लिक कर देंगे। अगला ऑप्शन पर जैसे ही अपन क्लिक करेंगे तो अपना व्यक्तिगत विवरण, अपना नाम, जन्मतिथि, फादर नेम, ये सारी डिटेल आएगी। लेकिन उससे पहले आपको आपका आधार नंबर पूरा, पहले अभी चार अंक डाल रहे थे, अभी यहाँ पे पूरा आधार नंबर डालना होगा। पूरा आधार नंबर डालकर ओटीपी प्राप्त करें ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। ओटीपी प्राप्त करें ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड में जुड़े मोबाइल नंबर पर आपके पास एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी यहाँ पर आपको सबमिट करना है। ओटीपी सबमिट, ओटीपी यहाँ लिखने के बाद में आपको ओटीपी सत्यापित करें, यहाँ ऐसा आ जाता है आपके आधार कार्ड से जुड़े मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा गया है, जो ओटीपी आ गया है और यहाँ पर ओटीपी सत्यापित करें। ओटीपी जैसे ही सत्यापित करेंगे तो आपका नाम, date of birth, father name और आधार कार्ड से कौन सा बैंक लिंक है वो यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद में ईमेल आईडी आपको डालना है। ईमेल आईडी डालोगे तो अच्छा रहेगा, ये हालांकि वैकल्पिक है, नहीं भी डालोगे तो भी आगे प्रोसेस हो जाएगा, लेकिन ईमेल आईडी आपको डाल लेना है जिससे मेल पे भी आपको कंफर्मेशन मिलेगा। तो ये मैं मेल आईडी डाल लेता हूँ। मेल आईडी डालकर ईमेल सहेजे के ऑप्शन पर ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि यहाँ हिंदी में लिखा हुआ है कि ईमेल को यहाँ पर सेव करें। तो ईमेल को सेव कर देंगे और उसके बाद में अगला बटन पर क्लिक करेंगे।
व्यक्तिगत विवरण सफलतापूर्वक सहेजा गया। अगले बटन पर क्लिक करेंगे तो ये पूरा फॉर्म ओपन हो गया है दावा विवरण का। अब यहाँ पर जो चार कंपनियां मैंने बताई थी, उन चार कंपनियों में से किसी एक कंपनी का आपके पास बॉन्ड होगा। उस बॉन्ड के ऊपर आपके पास सदस्यता संख्या यानी कि Membership नंबर, खाता संख्या यानी कि अकाउंट नंबर, रसीद संख्या यानी कि रिसिप्ट नंबर और प्रमाण पत्र या पासबुक नंबर और खाता खोलने की तिथि और कितना पैसा जमा किया है वो राशि होगी, तो वो यहाँ पर आपको लिखना है। और यदि आपने आंशिक भुगतान प्राप्त हुआ है तो यहाँ टिक बटन पर क्लिक करना है, यदि नहीं किया है तो कुछ नहीं करना है। सोसाइटी से कोई ऋण लिया है तो यहाँ पर टिक करना है, अन्यथा यहाँ कुछ नहीं लिखना है। उसके बाद में प्रमाण पत्र जो अपलोड करे वाला ऑप्शन है, यहाँ पर 200 केबी से कम का एक इमेज, यहाँ पर जो आपका बॉन्ड है उस बॉन्ड का आप इमेज 200 केबी से कम का बना देना है। यदि वो आपसे नहीं बनता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए, वो साइज़ कैसे कम करते हैं उसके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा। तो ये जो भी डिटेल है यहाँ पे सबमिट करनी है और ये प्रमाण पत्र जो अपना बॉन्ड है वो यहाँ पर अपलोड करना है। तो वो अपलोड करने के बाद में अगले बटन पर क्लिक करना रहता है। तो मैं ये सारी डिटेल डाल देता हूँ, ये सारी डिटेल डाल देता हूँ, उसके बाद में आगे की प्रोसेस होगी। खाता खोलने की तिथि ये भी बॉन्ड के ऊपर ही लिखी रहेगी। वो बॉन्ड के ऊपर से आप यहाँ ये कैलेंडर ओपन होगा जिसे आप सेलेक्ट करके यहाँ से वो डेट सबमिट कर सकते हैं। और फिर अपन ने कितना पैसा जमा किया है वो पैसा यहाँ पर लिख लेंगे और यहाँ पे टिक नहीं करना है यदि आपने कुछ नहीं किया, हालांकि किसी को लगभग नहीं हुआ होगा। फिर यहाँ पे ये कि फाइल अपलोड कर देनी है। फाइल ध्यान रखना है ये 200 केबी से कम का होना चाहिए, यदि नहीं होगा तो यहाँ अपलोड नहीं हो पाएगी। पीडीएफ भी यहाँ लिखा है कि अपलोड हो जाएगा, लेकिन मेरे हुआ नहीं था, मैंने इमेज ही बनाया है 200 केबी से कम का जो जेपीजी फॉर्मेट में है और वो यहाँ पर डाउनलोड होगा आगे। तो मैं कर लेता हूँ इसको अपलोड। आप जैसे अपलोड करोगे तो ये साइड के अंदर आपकी जो इमेज है, बॉन्ड है, उसका फ़ोटो आपको ज़रूर दिखेगा। तो आप देख सकते हो ये जैसे ही दावा जोड़े पर क्लिक करेंगे तो ये नीचे की साइड के अंदर पूरी डिटेल अपनी आ जाएगी। ये कुछ इस प्रकार से आएगा। इसको दावा ये जोड़ देना। आप आपके जितने भी दावे हैं, मतलब जितने भी बॉन्ड हैं, वो सारे बॉन्ड की रजिस्ट्री एंट्री यहाँ कर देनी है। एक बार ये सबमिट होने के बाद में ये दोबारा से वापस चेंजेस नहीं होगा, इसलिए पहले सुनिश्चित कर लें आपके पास कितने दावे हैं, उन सब की यहाँ पर डिटेल भर देनी है। उसके बाद में आपको आगे की प्रोसेस करना है। एक बार सबमिट हो गया उसके बाद नहीं होगा।
अगला बटन पर क्लिक करेंगे तो दावा अनुरोध प्रपत्र जनरेट करे के ऑप्शन पर आएगा। ये एक पीडीएफ फॉर्मेट ओपन होगा जिसको आपको प्रिंट निकालना है। प्रिंट निकाल कर इसके ऊपर नीचे सबसे नीचे साइन और पैलेस लिखना है और सबसे ऊपर ही ऊपर फोटो चिपकाना है और फिर वापस इसको पीडीएफ फॉर्मेट में अंदर इसको स्कैन करके मोबाइल के अंदर लेना है और फिर वापस आगे का जो ऑप्शन है दस्तावेज़ डाउनलोड करें, दस्तावेज़ डाउनलोड करें के ऑप्शन पर वापस जब जाएंगे तब ये दस्तावेज़ अपने को वहाँ पर अपलोड करना रहेगा। तो इसके लिए अब इसने लिखा है कि बाद में कोई भी संशोधन नहीं होगा। अभी भी आपको यदि कोई दावे जोड़ने हैं, यदि रह गए हैं तो आप यहाँ से दावा जोड़ सकते हैं, दोबारा नहीं होगा। तो ये जो आ, मेरे दो ही है तो मैंने दोनों लिख दिए हैं। अब यहाँ पे सिग्नेचर वगैरह फॉर्म को प्रिंट आउट निकाल के प्रिंट निकाल लेते हैं और फिर वापस पीडीएफ बना के यहाँ सबमिट करते हैं। तो इसको प्रिंट निकाल लेते हैं, पहले डाउनलोड करेंगे और उसके बाद में इसको प्रिंट निकाल लेंगे। ये कुछ इस प्रकार का डाउनलोड हो जाएगा और इसको प्रिंट निकाल लेंगे। प्रिंट निकालने के बाद में इसको अगले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे वो जो अपन ने यहाँ अभी डाउनलोड किया था उसके ऊपर फोटो और सिग्नेचर करके पीडीएफ बना के वापस इसको यहाँ पर अपलोड करेंगे। तो ये कृपया नीचे दिए गए दस्तावेज अपलोड करें। तो दावा आवेदन प्रपत्र, ये देखो फोटो मैंने अपलोड इसमें चिपका दिया, नीचे साइन कर दिया है और ये यहाँ पे आ गया। तो अब इसको यहाँ से अपलोड करना है। ये अपलोड करेंगे उसके बाद में आगे का एक अगला ऑप्शन खुलेगा जिसके अंदर अपने को पावती संख्या मिल जाएगी, मतलब अपना फॉर्म सबमिट हो जाएगा। ये इतनी प्रोसेस है, सावधानी पूर्वक आप इतनी सी प्रोसेस करेंगे, आप खुद भी कर सकते हैं, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आपकी पूरी डिटेल स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताया है। यदि इसके बावजूद भी कुछ समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। ये फॉर्म सबमिट हो गया है, धन्यवाद। आपका दावा आवेदन संख्या दिनांक ये को S S C C S L को भेज दिया गया, तीस दिनों के भीतर अपनी सिफारिश देगा। निर्णय एस एम एस पोर्टल के माध्यम से पंद्रह दिनों के भीतर यानी C R C S portal पर दावा आवेदन जमा करने के पैंतालीस दिनों के भीतर आपको सूचित किया जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही था। और भी कुछ जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेवें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।